जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे पे फिक्सेशन और पे प्रोटेक्शन के बारे में। दोस्तों, काफ़ी लोगों ने सवाल किए हैं और काफ़ी लोगों के डाउट्स हैं इसके बारे में, तो आज के इस वीडियो में कुछ एक क्वेश्चंस भी देखेंगे और साथ ही जानेंगे ये पे फिक्सेशन और ये पे प्रोटेक्शन एक्चुअल में है क्या। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि पे प्रोटेक्शन और पे फिक्सेशन में क्या अंतर है। दोस्तों, पे प्रोटेक्शन होता है जिसमें आपकी जो लास्ट जॉब की जो भी सैलरी है, आपकी जो सेना की जो भी लास्ट सैलरी है, उस पूरी सैलरी को प्रोटेक्ट किया जाएगा और उस सैलरी से कुछ ना कुछ आपको ऊपर ही दिया जाएगा नेक्स्ट जॉब के अंदर। तो उसका बो, उसको बोला जाता है पे प्रोटेक्शन। पे फिक्सेशन का मतलब है कि आपकी जो सेना में आपने नौकरी की है उसकी हार्डशिप को देखते हुए आपकी पे को एक सर्टेन लेवल पे फिक्स किया जाता है, जिसमें कि आपने सेना में जितने वर्ष नौकरी की है उतने वर्षों का आपको एडिशनल इंक्रीमेंट दिया जाता है जिस भी नौकरी में आप जाते हैं उसमें। तो दोस्तों, 1986 से पहले ये रूल्स बराबर थे सभी के लिए, चाहे वो अधिकारी हों चाहे वो जे सी ओ आर्स हो, बट 1986 में गवर्नमेंट ने अमेंड करके जे सी ओ आर्स के लिए रूल को ख़त्म कर दिया। इसके बारे में अभी काफ़ी चर्चाएं चल रही हैं, काफ़ी डिस्कशन चल रहा है और इसके जो कुछ एक केसेज हैं वो गवर्नमेंट के पास विचाराधीन भी हैं। तो अभी देखिए उसका क्या नतीजा आता है। दोस्तों, अभी कुछ सवाल ले लेते हैं कि सबसे पहले देखते हैं कि पे प्रोटेक्शन हमको मिलता है तो उसका जो मैक्सिमम बेनिफिट है वो कब होगा। तो दोस्तों, जब आपको पे प्रोटेक्शन मिलता है किसी जॉब में, उसका मैक्सिमम बेनिफिट तब होता है जब आप सेना की नौकरी छोड़ने के जल्दी से जल्दी उस नए जॉब को आप प्राप्त कर लेते हैं। सपोज कीजिए कि आपने सेना की नौकरी छोड़ने के बाद दो महीने, चार महीने, छः महीने में किसी जॉब को प्राप्त कर लिया, तो आपका जो पे प्रोटेक्शन का बेनिफिट है वो मैक्सिमम रहेगा। और जितनी लेट आप पे प्रोटेक्शन वाले जॉब को आप हासिल करते हैं उतना ही आपको जो बेनिफिट है फाइनेंशियल वो कम होगा। दोस्तों, एक सवाल ये है कि मान लीजिए किसी सैनिक ने 15 साल नौकरी की और किसी सैनिक ने 20 साल नौकरी की, तो दोनों के पे प्रोटेक्शन में कितना अंतर होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर हमको एक बात समझनी होगी कि बैंक जो पे प्रोटेक्शन करता है या और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पे प्रोटेक्शन करता है वो आपकी एलपीसी यानी कि लास्ट पे सर्टिफिकेट के हिसाब से करता है। आप वो यह नहीं देखता कि आपने कितनी नौकरी की है, बल्कि वो यह देखता है कि आपने जब नौकरी आपकी समाप्त हुई उस टाइम के ऊपर आपका लास्ट पे कितना था, उसी के हिसाब से वो आपकी पे को प्रोटेक्ट करता है। दोस्तों, इसमें एक चीज़ ये आती है कि हो सकता है कि 15 साल की नौकरी वाले को पे प्रोटेक्शन का अधिक लाभ मिले और 20 साल की नौकरी वाले को कम मिले। ये इस कंडीशन में हो सकता है कि मान लीजिए किसी ने 15 साल नौकरी की और उसने आने के बाद दो, चार या छः महीने में जो नया जॉब उसने हासिल कर लिया, और किसी ने 20 साल नौकरी की लेकिन उसको नया जॉब हासिल करने में चार या पाँच साल लग गए, तो वो जो चार या पाँच साल में जितने पे अलाउंसेस का जो डिफरेंस है वो उसको हार्म करेगा। दोस्तों, इसमें एक सवाल और आता है कि क्या पे प्रोटेक्शन में कंप्लीट पे को प्रोटेक्ट किया जाता है? ये भी काफ़ी लोगों ने सवाल पूछा है कि क्योंकि बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं पे के अंदर, तो क्या उन सारे कंपोनेंट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है। तो इसमें ऐसा नहीं है, उसमें कुछ एक कंपोनेंट्स है जिनको प्रोटेक्ट किया जाता है, जैसे कि basic pay, DA, grade pay और क्लास पे। इसमें एमएसपी के ऊपर कैसे चल रहे हैं कि एमएसपी को शामिल किया जाए या नहीं किया जाए, अभी फ़िलहाल तो शामिल नहीं किया जा रहा है। एमएसपी का जो बेनिफिट है वो पे प्रोटेक्शन में नहीं मिल रहा है। तो इन सब, इन चारों कंपोनेंट्स को इसमें शामिल किया जाता है। दूसरा इसका एक और पहलू है कि कुछ एक लोगों को कम्प्लीटली पे प्रोटेक्शन नहीं मिल पाता है, क्योंकि कई जो सेना में लोग होते हैं, जैसे आपने देखे होंगे तीनों फोर्सेस के अंदर कुछ एक लोग जो एक्स ग्रुप में होते हैं और वो डायरेक्ट जेसीओज बन जाते हैं, तो वो जब आ, सेना छोड़ के आते हैं तो उनका जो बेसिक पे होता है ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा रहता है। जैसे कईयों का पचास हज़ार से भी ऊपर रहता है, बावन, तिरपन, छप्पन हज़ार रुपये होता है। लेकिन जो बैंक का जो क्लरिकल में जो आते हैं उनका जो हाईएस्ट जो है वो सैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये है। तो उनको जो बैंक के क्लरिकल का हाईएस्ट है उससे ऊपर उनको फिट नहीं किया जाता है। तो सही मायने में उनका जो पे प्रोटेक्शन है उसको पूरा प्रोटेक्ट नहीं किया जाए जाता है। लेकिन ऐसे केसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर केसों में यही रहता है कि जो बैंक का जो हाईएस्ट रहता है, जब कोई भी सैनिक सेना की नौकरी छोड़ के बैंक में आता है तो उस टाइम पे उसकी सैलरी लगभग इतनी होती है कि जो बैंक की जो क्लरिकल की सैलरी है उसके आसपास या उससे कुछ कम ही होती है। तो ऐसा बहुत कम केसेस में होता है, सभी केसेस में नहीं होता। तो दोस्तों ये थे कुछ एक क्वेश्चंस पे फिक्सेशन और पे प्रोटेक्शन के बारे में। उम्मीद है कि आपका कन्फ्यूजन कुछ कम हुआ होगा। और इसी प्रकार के अन्य इंटरेस्टिंग वीडियो या जॉब से संबंधित जो भी वीडियोज़ हैं उनके लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।